तो दोस्तों आज है थर्टीथ अक्टूबर 2023, बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, तो चले के करके कवर करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे आईटी सेक्टर का multi bagger company KPI technology limited share के बारे में। आज कंपनी का रिजल्ट आउट हुआ क्वार्टर टू का, वो भी ड्यूरिंग मार्केट में, और इंस्टेंटली उसका इंपैक्ट हमें शेयर में देखने को मिल गया। लगभग 5.20% जंप करके शेयर क्लोजिंग दिया। अब चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं कि कंपनी एक्चुअल में क्या इतना अच्छा परफॉर्म किया जो कि शेयर में इतना तेजी देखने को मिला। तो देखिए लास्ट ईयर की बात करें, सितंबर 2022 पे कंपनी की टोटल इनकम का नंबर था 745 करोड़ रुपए, जो कि इस बार सीधा जंप करके ऑलमोस्ट 1200 करोड़ से 1 करोड़ कम 1199 करोड़ के आसपास टोटल इनकम जनरेट किया। लास्ट क्वार्टर की बात करें, जून क्वार्टर में कंपनी की टोटल इनकम का नंबर था एक हज़ार अट्ठानबे करोड़ रुपए, यानी सीधी सी बात company year on year basis पे भी, even quarter on quarter basis पे भी टोटल इनकम के मामले में बहुत बढ़िया प्रदर्शन किया। साथ ही साथ ना केवल कंपनी की टोटल इनकम इंक्रीज हुआ बल्कि कंपनी की मार्जिन भी इंक्रीज हुआ। ध्यान से मतलब देखना यहाँ पे सोचने वाली बात, जहाँ पे दूसरे कंपनी अपने मार्जिन को लेके इतना ज़्यादा आप बोल सकते हो कि यहाँ पे कंसर्न है क्योंकि लगातार ड्रॉप हो रहा है, खास करके बड़े आईटी कंपनी को आप देख लीजिए, ठीक है। वही अगर हम बात करें केपीआईटी मार्जिन को लेके देखिए कितना अच्छा काम किया मैनेजमेंट ने, 19% सीधा ग्रोथ होके 20% पे पहुंच चुका है, even quarter on quarter base पे भी मार्जिन के अंदर जंप देखने को मिला। और जिस वजह से अल्टीमेटली जो होना था वही हुआ, मतलब कंपनी की नेट प्रॉफिट में ऑब्वियसली ग्रोथ तो हुआ ही, उसके साथ साथ देखिए क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी ग्रोथ हुआ, even year on year basis पे भी ग्रोथ देखने को मिला। लास्ट ईयर पे कंपनी की नेट प्रॉफिट का नंबर था 84 करोड़ रुपीस, जो कि इस बार जंप करके 141 करोड़ पे पहुंच चुका है, even quarter on quarter base पे भी 134 करोड़ से जंप करके 141 करोड़ पे पहुंच चुका है। यानी ओवरऑल बात करें एकदम अल्टीमेटली रिजल्ट कंपनी इस बार प्रेजेंट किया और जिस वजह से जो होना था वही हुआ। जैसे कि आप देख सकते हो कंपनी की रेवेन्यू के अंदर 60% की ग्रोथ रहा ईयर ऑन ईयर बेस पर, और उसके साथ साथ प्रॉफिट के अंदर 69% की ग्रोथ कंपनी मेंटेन किया और जिस वजह से शेयर में तेजी देखने को मिला। बात ही कि क्या आपको इमीडिएटली इन्वेस्ट करना चाहिए। अब देखिए जिनके पास पहले पुराने रेट पे शेयर था आपको याद होगा, आज से काफ़ी महीने पहले पुरानी बात मैं बोल रहा हूँ, जेपी मॉर्गन नाम करके एक बहुत बढ़िया यहाँ पे एक बोलूँगा ब्रोकरेज कंपनी इसको 50% डाउनग्रेड किया था, याद करके तब भी मैं आपको क्या बोला था, इस टाइप की सेक्टर, इस टाइप की कंपनी को कभी हाथ से निकलना नहीं देना, मतलब अगर शेयर में ड्रॉप भी होता है वो आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी रहेगा। देखते देखते देखिए आज फिर से 1200 के आसपास पहुंच चुका है, तो अच्छी कंपनी रहेगा, अच्छा परफॉर्म करेगा, ऑब्वियसली शेयर में भी आपको अच्छा इंपैक्ट देखने को मिलेगा। बाकी मैं बोलूँगा शेयर कुछ दिन पहले ही देखिए अपना ऑल टाइम हाई टच किया था एक हज़ार दो सौ अड़तीस रुपये पे, या तो बारह सौ रुपये के ऊपर जाने दीजिए या तो शेयर में थोड़ा करेक्शन होगा नीचे की तरफ ग्यारह सौ पचास या ग्यारह सौ के आसपास भी आप इसमें थोड़ा थोड़ा करके एंट्री ले सकते हो, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कंपनी है, एक छोटा सा कंपनी, छोटा मतलब स्मॉल कैप सेगमेंट की company Pooja entertainment and film limited. आज शेयर के अंदर पाँच परसेंट की अपर सर्किट लग गया। इसके पीछे रीजन है कि कंपनी दोस्तों बोनस शेयर इशू किया अपने शेयर होल्डर के लिए six is to one ratio में। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि आपके पास अगर ये कंपनी का एक शेयर है तो उसके साथ आपको छः बोनस मिलेगा, मतलब अल्टीमेटली जो एक शेयर आपका एग्जीक्यूट होके हो जाएगा सात शेयर में कन्वर्ट, मतलब एक के बदले आपको सात मिलेगा, दो है तो चौदह मिलेगा, तो इसी रेशियो में आपको बोनस मिलेगा। बाकी बात करें रिटर्न्स की प्रोफाइल, छः महीने पे शेयर ने बहुत अच्छे रिटर्न दिया, इवन पाँच साल पे भी शेयर ने बहुत अच्छे रिटर्न दिया, इवन लॉन्ग टर्म जब से लिस्ट हुआ तब से लेकर अभी तक बहुत अच्छा रिटर्न कमा के दिया। तो इसके ऊपर मैं आपको बोलूँगा अच्छे से स्टडी करना, एनालाइज करना, उसके बाद इन्वेस्ट करना ना करना वो कंप्लीटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। अच्छा, next important company IDFC first bank limited. तो IDFC first bank limited का रिजल्ट ऑलरेडी सैटरडे के दिन आउट हो चुका था, आज उसका इंपैक्ट देखने को मिला शेयर के अंदर गिरावट के साथ। शुरुआत के समय पे शेयर लगभग साढ़े चार पाँच परसेंट क्रैश किया था, लगभग eighty one point seven five के आसपास पहुंच गया। उसके बाद थोड़ा सा रिकवरी देखने को मिला, बट स्टिल शेयर नेगेटिव में क्लोजिंग दिया। बात है कि देखिए इस बार बैंक का रिजल्ट तो काफ़ी अच्छा था, मैंने आपके साथ प्रेजेंट भी किया था, हर एक सेगमेंट पे कंपनी मतलब जो बैंक है ग्रोथ मेंटेन किया। बात यह है कि आज सुबह सुबह बहुत सारे ब्रोकरेज कंपनीज ने इसको डाउनग्रेड किया, खास करके अगर हम बात करें कुछ ग्लोबल ब्रोकरेज कंपनीज ने भी इसको डाउनग्रेड किया और कुछ डोमेस्टिक ब्रोकरेज कंपनीज ने भी इसको डाउनग्रेड किया। जैसे कि मैं आपको एक बार दिखाता हूँ, मॉर्गन स्टैनली नाम तो आपने सुना होगा, इसके अंदर इक्वल वेट दिया, उसके साथ साथ देखिए जो टारगेट प्राइस है उसको रिवाइज किया, मतलब जो पहले टारगेट दिया था उसको कट किया, कट करके इस बार नाइन्टी रुपीज़ का टारगेट दिया, पहले टारगेट दिया था सौ रुपये के ऊपर। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो टारगेट प्राइस कट करने के कारण। साथ ही साथ अगर हम बात करें एक डोमेस्टिक ब्रोकरेज कंपनी जिसका नाम है आपका मोतीलाल ओसवाल, उनकी तरफ से भी देखिए न्यूट्रल रेटिंग दिया, उसके साथ साथ टारगेट प्राइस दिया नाइन्टी फाइव रुपीज़ का। और जिस वजह से हमने देखा शेयर में तेज़ी के बगैर गिरावट देखने को मिला, मतलब तेज़ी के बजाय गिरावट देखने को मिला। बाकी मैं बोलूँगा देखिए इंडिया जैसे डेवलपिंग नेशन पे जहाँ पे इकोनॉमी इतना फास्ट पेस में ग्रो हो रहा है, इस टाइप की जो मिड साइज बैंक है इसको अपॉर्चुनिटी की नज़र से देखना चाहिए अगर शेयर में क्रैश हो रहा है तो। अब देखिए शेयर अपने ऑल टाइम हाई सौ रुपये से काफ़ी डिस्काउंटेड प्राइस में मिल रहा है, तो आई थिंक ये आपके लिए एक बढ़िया अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि आज फिर से शेयर गिरते गिरते अपना जो ओवर सोल्ड जोन उस जोन पे आ चुका है, तो कहने की आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी हो सकता है लॉन्ग टर्म में इन्वेस्ट करने के लिए। अच्छा, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट शेयर है, आज पहले वीडियो पे बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि सर Mazagon Dock के ऊपर कुछ बताइए कि अचानक से इसमें आज चार परसेंट गिरावट कैसे हो गया, ना कंपनी की रिजल्ट आउट हुआ ना कोई खराब न्यूज़ आया। बात तो एकदम सही है बिल्कुल, क्योंकि Mazagon Dock के अंदर एकदम से चार परसेंट की गिरावट उसके पीछे वजह तो होना चाहिए। तो देखिए लास्ट डे फ्राइडे के दिन हमने देखा शेयर में एकदम से रिकवरी हुआ था, और रिकवरी कैसा ध्यान से देखना, यहाँ से सीधा सीधा पहुंच गया था शेयर सोलह परसेंट डेढ़ दिन के भीतर, दो दिन नहीं डेढ़ दिन, ध्यान से देखना थर्सडे सेकंड हाफ में इसमें रिकवरी शुरू हुआ था और फ्राइडे पूरा का पूरा दिन शेयर में तेजी था। डेढ़ दिन के भीतर शेयर सोलह परसेंट यहाँ पे जंप किया। उसके बाद देखिए ऑब्वियसली एक शेयर इतना ऊपर जाने के बाद एक प्रॉफिट बुकिंग आपको तो देखने को मिलेगा, और साथ ही साथ शेयर में हमने देखा था उतना खास डिलीवरी भी देखने को नहीं मिला था, जैसे कि आज की डेट में डिलीवरी थोड़ा इंक्रीज हुआ, बट लास्ट डे हमने देखा था शेयर में तेजी था बट डिलीवरी उतना खास नहीं था, लगभग पंद्रह चौदह परसेंट के आसपास डिलीवरेबल परसेंटेज देखने को मिला, जो कि आज की डेट पे भी उतना खास नहीं है बट स्टिल लास्ट डे से थोड़ा बहुत इंक्रीज हुआ है। तो मतलब इसमें बहुत ज़्यादा हमें इंट्राडे ट्रेडिंग वगैरह देखने को मिला। साथ ही साथ देखिए बहुत जल्दी कंपनी अपना क्वार्टर टू का रिजल्ट भी प्रेजेंट करेगा एट नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का। और आप सभी को एक छोटा सा रिक्वेस्ट आएगा मेरे तरफ से, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिए अगर आपने अभी तक नहीं किया तो।
जब भी कंपनी का रिजल्ट आउट हो जाएगा तुरंत मैं आपको वीडियो के साथ शेयर कर दूंगा। अब देखिए उसके साथ साथ ऑब्वियसली ओएफएस का कंसर्न भी है, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से एक जो सीनियर ऑफिशियल की तरफ से कुछ दिन पहले अपडेट भी आया था कि आईआरएफसी हो गया, MAZAGON DOCK हो गया, यहाँ पे ओएफएस आने का चांस है। तो जिस वजह से थोड़ा बहुत लोग कंसर्न भी है कि कभी ओएफएस आ सकते हैं। तो I think पहले आपको 8 तारीख वेट कर जाना चाहिए। मतलब देखिए अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो मैं बोलूँगा 8 तारीख अभी ज़्यादा टाइम नहीं है, एक डेढ़ हफ्ता ही बाकी है। पहले आप रिजल्ट चेक कर लीजिए, उसके बाद आराम से इन्वेस्ट करना। बाकी कंपनी लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी कंपनी अगर आपके पास शेयर है तो ठीक है, मतलब इमीडिएटली आपको सेल करने की एटलीस्ट जरूरत नहीं है। अच्छा, नेक्स्ट हम बात करेंगे आईपीओस के ऊपर, शुरुआत करेंगे। बट उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। अच्छा, बहुत सारे आईपीओ अभी बाजार में ओपन होगा, हो चुका है, जैसे कि एक और शानदार आईपीओ जो कि अपकमिंग, अ, डेज पे आपको ओपन होता हुआ नजर आएगा, micro software solution NSE SME IPO, जिसका प्रीमियम पहुंच चुका है 37% शुरुआत होने के साथ साथ। टाटा टेक्नोलॉजी आईपीओ का फिलहाल अभी डेट एंड प्राइस तो डिक्लेयर नहीं हुआ, बट इसका जो प्रीमियम है लगातार इंक्रीज हो रहा है। पहले 250 था, अभी 275 पर पहुंच चुका है। बाबा फूड प्रोसेसिंग की बात करें 31% की प्रीमियम, सार, अ, टेलीवेंचर की बात करें 38% प्रीमियम, होनासा कंज्यूमर की बात करें मिलियन आईपीओ है 2% प्रीमियम चल रहा है। मिस डिजाइन की बात करें ऑलमोस्ट 41% की प्रीमियम चल रहा है। आज से ओपन हुआ ट्रांसस्टील सीटिंग टेक्नोलॉजी जो कि 28% प्रीमियम के साथ चल रहा है। सेल वर्ल्ड आज से ओपन हुआ 20% प्रीमियम, अ, रिस्पॉन्स उतना खास देखने को नहीं मिला। बाकी बात करें मैत्री मेडिकेयर 69% बहुत अच्छा प्रीमियम चल रहा है। वृंदावन जो कि 27% प्रीमियम चल रहा है। उसके बाद देखिए बहुत जल्दी बाजार पे लिस्ट होने जा रहा है पैरागॉन फाइन जिसका प्रीमियम चल रहा है 98% के आसपास, मतलब मिल गया तो पैसा दुगना होगा। बाकी बात करें ऐसा कोई बहुत बड़ा प्रीमियम नहीं चल रहा है। नेक्स्ट दोस्तों हमारे लिस्ट में इंपॉर्टेंट अपडेट है रिलायंस इंडस्ट्री। तो जैसे कि मैं आपको कल सेम टाइम वीडियो में कहा, कहा था कि रिलायंस की इस बार रिजल्ट काफ़ी अच्छा आया तो शेयर में तेज़ी होने का चांस है। और आज सुबह सुबह हमने देखा बहुत सारे, देखिए अभी ग्लोबल ब्रोकरेज कंपनी इसके ऊपर अभी तक तो रेटिंग नहीं दिया, बट कुछ एक दो यहाँ पे डोमेस्टिक ब्रोकरेज की तरफ से इसके ऊपर टारगेट एंड रेटिंग दिया है। जैसे कि HDFC सिक्योरिटीज़ ने ऐड करने का रेटिंग दिया, टारगेट प्राइस आया दो हज़ार पाँच सौ पच्चीस रुपये का। I guess कि देखिए अगर ब्रेंट क्रूड की प्राइस, मतलब जो क्रूड ऑयल है ना ग्लोबल मार्केट में अगर डाउन हो गया, ऑटोमेटिकली ये टारगेट अचीव हो सकता है, मतलब within four to five months के अंदर मेरे अकॉर्डिंग। प्रभुदास लीलाधर जो कि और एक ब्रोकरेज कंपनी की तरफ से भी बाई का रेटिंग दिया दो हज़ार छः सौ अठारह रुपये टारगेट के साथ। और ऑब्वियसली इस बार कंपनी का रिजल्ट भी अच्छा आया और उसके साथ साथ सुबह सुबह हमने देखा ब्रेंट क्रूड के अंदर गिरावट भी देखने को मिला, तो ये भी एक प्राइम रीज़न है शेयर में इतना अच्छा मूवमेंट देखने को मिला। बाकी बात करें रिलायंस इंडस्ट्री के अंदर, देखिए अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए जाना है, बहुत लोग अक्सर मुझे बोलते हैं कि सर ये तो बहुत ही स्लो मूवर है। अब स्लो मूवर है चलो ठीक है, वो अलग बात है, बट आपके अंदर उतना पेशेंस भी होना चाहिए। ये नहीं कि छः महीने दस महीने के लिए हम इन्वेस्ट करें उसके बाद निकल जाए, ऐसा नहीं है। मिनिमम पाँच से दस साल आपको देना पड़ेगा कंपनी को। कंपनी की फ्यूचर, अ, जो प्लान है बहुत लंबा चौड़ा है, बड़े प्लान्स हैं, तो आई थिंक आपको लॉन्ग टर्म में सबसे ज़्यादा बेनिफिट मिल सकता है। बाकी देखिए अच्छे से स्टडी करना, एनालाइज करना, उसके बाद इन्वेस्ट करना ना करना कंप्लीटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। अच्छा, लास्टली एंड फाइनली जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स है हमारी लिस्ट में tata motors के ऊपर। भाई साहब tata motors के शेयर होल्डर के लिए बहुत दमदार अपडेट आया कल, मैं बोलूँगा इसका इंपैक्ट आपको डेफिनेटली शेयर में देखने को मिलेगा। एक दो करोड़ नहीं, बहुत बड़े अमाउंट दोस्तों tata motors के यहाँ पे मिला, एक बहुत बड़ा केस जीता है।
तो यहाँ पे मैं बोलूँगा जो भी बंगाल से बिलोंग करते हैं, याद होगा आपको आज से लगभग 10-12 साल पुरानी बात है, यहाँ पे पहले जो tata motors अपने नैनो का जो मैन्युफैक्चरिंग प्लांट बंगाल पे सिंगूर पे मतलब यहाँ पे करना चाहता था, उस टाइप के हमने देखा बहुत सारे पॉलिटिकल यहाँ पे माने चीप यहाँ पे हुआ था, तो जिस वजह से सिंगूर से हटके गुजरात में पहुँच गया था। काश उस समय अगर सिंगूर में हो जाता ना, आज बंगाल की जो नज़ारा है वो कुछ अलग ही होता, मतलब बंगाल की जो बोल सकते हो कि इकोनॉमी और ज़्यादा बूस्ट हो जाता है। एनीवे वो तो बात की बात है, मतलब पहले की बात है। तो अभी बात है कि वो जो केस हुआ था ना वहाँ पे शुरुआत के समय कुछ इन्वेस्टमेंट भी हुआ था इनिशियल स्टेज में, तो उसके ऊपर बेस करके यहाँ पे जो एक बहुत बड़ा केस जीता, ठीक है, और लगभग सात सौ छियासठ करोड़ प्लस उसके ऊपर इंटरेस्ट भी tata motors के यहाँ पे मिल गया, ठीक है, ये केस जीतने के बाद। तो कंपनी के पास दोस्तों एकदम इन हैंड कैश तो एकदम भरपूर आ चुका है। तो I think इस बार कंपनी का देखिए रिजल्ट भी अच्छा हो सकता है, क्योंकि लगातार हमने देखा ऑटो सेक्टर का नंबर काफ़ी अच्छा है, ऑब्वियसली सामने फेस्टिव सीजन है तो शेयर में एक अच्छा जंप भी हो सकता है। तो इसके चलते I think कल शेयर के अंदर एक अच्छा उछाल होने का चांस है। बाकी मैं बोलूँगा लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी कंपनी है, बड़े कंपनी है, तो इसके साथ जा सकते हो। बाकी आप अगर आपका कोई डाउट्स है मुझे क्लियर कर सकते हो कमेंट के थ्रू। फिलहाल इस Video को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट Video पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।